Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो like this video. Personal reading के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको नंबर दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पे। देखते हैं कि क्या चल रहा है आपके पर्सन की लाइफ में, आपसे क्या चाहते हैं, ऑल्सो उनकी करंट एनर्जीज क्या हैं। मेजर अरकाना से हम देखने वाले हैं। ओके ओके, तो आपके पर्सन की करंट एनर्जी बेसिकली क्या है? देखिए यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्च्यून और स्टार की एनर्जी आई है। आपके जो पर्सन है इनकी लाइफ में इनका जो समय चक्र है वो इनके फेवर में ना हो कि आपके फेवर में है। इसका अर्थ क्या हुआ? देखिए कनेक्शन में दो लोग हैं तो दो लोगों की डेस्टिनी काम कर रही है। अब देखो एक दोनों से जुड़े हुए हैं, एक मतलब दोनों एक दूसरे से अगर जुड़े हुए हैं या दोनों सेम डेस्टिनी में लिखे हुए हैं तो कभी समय आपके फेवर में होता है, कभी आपके पर्सन के फेवर में होता है। ऐसे समझें, जैसे पास तक आप दो तीन साल से फॉर एग्जांपल इनर वर्क कर रहे हैं, आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग, तो दो तीन साल तक सारी चीज़ें आपके पार्टनर के हिस्से जा रही थी, यानी कि सब कुछ उनको प्राप्त हो रहा था, लक उनके फेवर में था, जैसे वो चाह रहे थे वैसे चीज़ें चल रही थी। आप जो करना चाह रहे थे, आप जैसी चीज़ें चाह रहे थे वैसी आपको नहीं मिल रही थी। तो हम कहते हैं कि लक इस वक्त उनके फेवर में है, समय उनके हक में गवाही दे रहा है, तो जैसे वो चाह रहे हैं समय की बर्बादी या फिर जो भी समय पर वो कर रहे हैं उनके हाथ में है। लेकिन कभी लक आपके फेवर में आएगा, टाइम आपके फेवर में आएगा। जब टाइम आपके फेवर में आता है कहीं ना कहीं तो चीज़ें आपके अनुसार वर्क करती हैं, जो आप चाहते हो वो होता है, आप करना चाहते हो वही होता है, ठीक है। मतलब जब समय आपके फेवर में होता है तो आपके अनुसार चीज़ें चलती हैं। तो यहाँ पर आपके जो पार्टनर हैं वो ऐसा ही मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर, मतलब उनकी एनर्जी में नज़र आता है कि टेबल जो है वो टर्न हो चुकी है। ऑल्सो यहाँ पर इस वक्त चीज़ें आपके फेवर में आ गई हैं, यानी कि अब वो हो रहा है जो आप चाहते हैं। एंड क्योंकि आप क्रिएटर की एनर्जी में पहुँच गए हैं, एम्प्रेस के ऊपर ब्रह्मा की एनर्जी है जो ये शो कर रही है कि आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं वो क्रिएटर की एनर्जी में पहुंच गए हैं, यानी आपने अपने ऊपर इतना इनर वर्क किया है, एम्प्रेस की एनर्जी है कि आप ब्रह्मा की, अ, अहम ब्रह्मासी आपने सुना होगा, अहम ब्रह्मासी जो मैं कई बार एग्जाम्पल देती हूँ। अहम ब्रह्मासी मतलब कि आपका भगवान हो जाना नहीं होता, लेकिन क्रिएटर हो जाना डेफिनेटली होता है, क्योंकि आप अपनी डेस्टिनी मेकर होते हैं, आप अपनी किस्मत खुद लिखते हैं, ठीक है। आप जो सोचते हैं, जो बोलते हैं, जो करते हैं, वही आपकी किस्मत बना देता है। तो एक टाइम के बाद जब आप स्पिरिचुअली अलाइन हो जाते हैं, अवेकन हो जाते हैं, माइंड बॉडी सोल से अलाइनमेंट में आ जाते हैं, तो उसके बाद आप एक डेस्टिनी क्रिएटर हो जाते हैं, जहाँ पर आप जो चीज़ें पाना चाहते हैं आप अपनी किस्मत में वही लिखवाते हैं, ठीक है। तो आप, आपकी, अ, चीज़ें वर्क कर रही हैं, यानी कि समय आपके फेवर में आ गई, क्योंकि आपकी ऊर्जा बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी है। पहले क्या था, आपकी ऊर्जा बहुत लो हो गई थी, और आपकी ऊर्जा लो क्यों हो गई थी, आपकी एनर्जी लो पर क्यों गई थी, क्योंकि आपने अपने पर्सन को बहुत एक्स्ट्रा मिठाई खिला दी थी। जो मैं कहती हूँ ना कि सारी एनर्जी आपने अपने पार्टनर के ऊपर लगा दी थी, और आपने अपने पार्टनर के ऊपर सारी एनर्जी लगा दी थी, तो लक उसके फेवर में चला गया, तो सब कुछ उसको मिल रहा था, सारी चीज़ें उसके हिस्से में जा रही थी। लेकिन अब आपने अपनी ऊर्जा को बढ़ाया है, उसको एनर्जी देना कम किया, तो सारी चीज़ें आपके फेवर में आ रही हैं। यहाँ पर मून की और हैंगमैन की एनर्जी, यहाँ पर मून और हैंगमैन दिखा रहे हैं कहीं ना कहीं आप जो हैं इस वक्त में आ, आपके जो पर्सन हैं वो इमोशंस के साथ डील कर रहे हैं, लाइक इमोशनली बहुत ज़्यादा, क्योंकि देखो पहले क्या था ना कि आपकी इमोश आपके पर्सन जो थे जब भी इमोशनल होते थे थोड़ा बहुत, तो आपकी बहुत ज़्यादा एनर्जी इस पर्सन को मिल जाती थी। तो जब इस पर्सन को आपकी बहुत ज़्यादा एनर्जी मिल जाती थी तो अपनी फेमिनिन एनर्जी से कभी कनेक्ट नहीं हो पाए। इस कॉन्सेप्ट को आप दोबारा से समझने की कोशिश करिए। देखिए हमारे अंदर फेमिनिन एनर्जी है, ठीक है, हमारे अंदर फेमिनिन एनर्जी, हमारे अंदर मैस्कुलिन एनर्जी दोनों है। तो अगर हमें कभी चाहिए कि कोई हमारे को सलाह, कोई हमें सराहे, कोई हमें प्यार करे, कोई हमें पैम्पर करे, कोई हमें समझाने की कोशिश करे, कोई हमारे लिए इमोशनल हो, तो जब हम इस तरीके की डिमांड्स बाहर से करते हैं तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे अंदर लैक है, क्योंकि हम अपनी अपनी हम अपने अंदर की फेमिनिन एनर्जी को ये चार्ज नहीं दे रहे कि वो हमारे अंदर की मैस्कुलिन एनर्जी को हील करे। हम ये कह रहे हैं कोई बाहर से आए जो हमें प्यार दे, जो हमें केयर करे, जो हमें इमोशनली समझे, जो क्योंकि हम हर चीज़ बाहर से मांगना चाहते हैं। हम एक भिखारी की श्रेणी में आ जाते हैं कि तुम हमें बाहर से सारी चीज़ें ला कर दो। इसी वजह से तो इंसान को प्यार में बहुत ज़्यादा दुख होता है, क्योंकि वो अपनी फेमिनिन एनर्जी को चार्ज नहीं दे रही है कि वो अंदर सब हील करे, बाहर से उसको कोई चाहिए कि भाई आओ और मुझे हील करो। तो पास्ट में भी ऐसा होता था कि आपके जो पर्सन है कभी अपनी फेमिनिन एनर्जी से कनेक्ट नहीं हो पाए, कारण क्योंकि बाहर से सप्लाई थी ना बहुत ज़्यादा, आप बाहर से सब दे रहे थे इस पर्सन को, इतना सप्लाई कर दिया था आपने इस पर्सन को बाहर से कि अंदर से जो चीज़ें इस पर्सन को रियलाइज़ होनी चाहिए थी, अंदर से जो अपने आप को ये हील कर सकते थे, उन्होंने अपने अंदर कभी कनेक्ट होना नहीं समझा। इस वजह से जब आप इस पर्सन से बहुत ज़्यादा दूर हो जाते हो तो इन्हें आपकी क्रेविंग सबसे ज़्यादा होती है। कारण क्योंकि आप बाहर के बहुत ज़्यादा सप्लाई कर रहे थे, अच्छा खासा सप्लाई बाहर से हो रहा था इस पर्सन को, तो वो अपने आप से कनेक्ट क्यों होगा? अपने आप से कनेक्ट होना, अपने आप से जुड़ना मजाक है क्या? आपने तो देखा है कि अपने आप से कनेक्ट कैसे कर सकते हो आप। आपको पता है कितनी आपको मेडिटेशन करनी पड़ती है खुद से कनेक्ट करने के लिए, खुद से जुड़ने के लिए, खुद के इंट्यूशंस को सुनने के लिए। आसान नहीं है खुद से जुड़ना, ठीक है, और सबके बस की बात भी नहीं है खुद से जुड़ना। तो आपके जो पर्सन है खुद से कभी जुड़ना ही नहीं चाहते, क्योंकि बाहर से सप्लाई हो रही थी, हर चीज़ मिल रही थी बाहर से। अब बाहर से यूनिवर्स ने कहा कि ठीक है ब्रेक, अब यहाँ बाहर से तुम्हें नहीं मिलेगा या बाहर से तुम्हारी सप्लाई बंद। तो अब जब बाहर से सप्लाई बंद होगी, अंदर बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो अब अंदर की हीलिंग कौन करेगा? बाहर से सारे रास्ते यूनिवर्स ने बंद कर दिए। तो ऑब्वियसली की बात है कि बाहर से आप आ, को कुछ मिलेगा नहीं, तो अंदर से आपकी फेमिनिन एनर्जी अब आपको हील करेगी, तो अब आपके अंदर शक्ति राइज करेगी, राइट। उसी तरीके से जो मेरे व्यूअर्स हैं इनको चाहिए रहता है कोई इंसान प्रोटेक्शन देने वाला, ठीक है, क्योंकि अपनी मैस्कुलिन एनर्जी को सुलाकर बैठे होते हैं। तो जब यूनिवर्स इनकी मैस्कुलिन एनर्जी ट्रिगर करता है, इन्हें प्रोवाइडर बनाता है, इनको सिखाता है कि प्रोटेक्ट कैसे किया जाता है, तब इनकी मैस्कुलिन एनर्जी राइज करती है। तो यहाँ पर ना वो एनर्जी निकल कर आई कि आपके पर्सन इमोशनली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है और इनको अब सप्लाई आपसे तो मिल नहीं रही, बाहर से यूनिवर्स ने इस पर्सन की टोटल सप्लाई बंद कर रखी है और हैंग हो चुके हैं ये पूरी तरीके से। इनके पास एक ही ऑप्शन है कि अपनी फेमिनिन एनर्जी को रेस करें, ठीक है, और यूनिवर्स इनकी फेमिनिन एनर्जी ट्रिगर भी कर रहा होगा समय समय पर। लगातार यूनिवर्स आपकी एनर्जी ट्रिगर्स करते रहते हैं, आपको बताने की कोशिश करते हैं कि आपके अंदर क्षमताएं हैं, आप बस ऐसे बेवकूफ़ इंसान हो जो मानते नहीं हो कि आप सब कुछ संभाल सकते हो, कर सकते हो। आपको बाहर से कोई ना कोई हमेशा चाहिए रहता है, ये आपकी सबसे बड़ी कमी है, ठीक है ना। तो ये एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। लेट्स सी के टैरो क्या बताते हैं।
क्या आ रहा है यहाँ पे निकल के? यहाँ पर है six of wands, ten of wands. आपके जो पर्सन है आपको लेकर और क्या सोच रहे हैं? आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपको ऑफर कैसे किया जाए। एस ऑफ कप्स। इस पर्सन को लग रहा है कि आपकी तरफ, आपके लक, लक आपके फेवर में जा चुका है, आप इंडिपेंडेंट हैं, आप सेटल्ड हैं, आप वेल सेटल्ड हैं, तो आपके पास ऑफर्स की तो कमी है नहीं। अब कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा डेफिनेटली, नहीं तो आप हाथ से तो निकल ही जाओगे इस पर्सन के, ठीक है, हाथ में तो आप नहीं रहोगे इस पर्सन के। तो इनका दिमाग ये चल रहा है कि किस तरीके से अपनी फैमिली के अगेंस्ट जाकर आपको प्रपोज करें या प्रपोजल दें, क्योंकि फैमिली तो इस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे यहाँ पर पास्ट में मान लीजिए आपके जो पार्टनर हैं उन्होंने फैमिली को चूज़ किया और आपको प्रपोज नहीं किया, आपका प्रपोजल इस पर्सन ने नहीं लिया, ठीक है, और ना ही आपको कोई प्रपोजल दिया और फैमिली को चुना। आज आपके पर्सन फिर उसी स्थिति में आ गए हैं। अगेन आप हो और फैमिली है, लेकिन इस बार आपके जो पर्सन हैं मुंह की खाए बैठे हैं, ठीक है, क्योंकि फैमिली को तो ये पहले चुन चुके हैं। इस बार इनको लग रहा है अगर आपको नहीं चूज़ किया या सेलेक्ट किया या फिर आपको प्रपोजल नहीं दिया, आप इस पर्सन की लाइफ से हमेशा के लिए निकल जाओगे, करेक्ट। तो यहाँ पर ये एनर्जी निकल कर आ रही है एस ऑफ कप्स के साथ टेन ऑफ पेंटिकल्स, से दिखाने की कोशिश कर रही है कि भाई अगर आप अपनी लाइफ के अंदर सामने वाले को पाना चाहते हो तो सही समय रहते अपने काम को कर दो। ये नहीं कि आप टाइम निकाल रहे हो, टाइम की बर्बादी कर रहे हो, वो इंसान चला जाएगा आपकी ज़िंदगी से। और फैमिली को इस बार ये पर्सन नहीं चुनना चाहती क्योंकि फैमिली को ये पार्टनर पास्ट में चुन चुके हैं और उनके हाथ कुछ भी नहीं लगा है। ओके, पहला मैसेज। कुछ लोगों के पर्सन की जो एनर्जी है वो ये निकल कर आ रही है कि मैं ऐसे होता है ना गधा, गधा जो होता है ना कि बोझ ढोता रहता है, ढोता रहता है। मैं यहाँ पर उसकी बुराई नहीं कर रही हूँ, लेकिन आपने देखा है ना कि वो बहुत सीधा होने की वजह से उसको सिर्फ और सिर्फ इसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि सारा दिन उससे काम करवाओ, ठीक है। तो आपके पर्सन को भी अपना कंपैरिजन उसी के साथ समझ में आता है कि सारा दिन बस दूसरों का बोझ उठाओ, दूसरों के लिए काम करो, अपनी ज़िंदगी भूल जाओ। ये दुनिया ऐसे ही चलती है। इस दुनिया के लिए अगर आप अपने आप को जान कुर्बान भी कर दोगे कि हम जीवन भर तुम्हारा बोझ उठाएंगे, तो ये दुनिया कहेगी जीवन भर मेरा बोझ उठा ले, ठीक है, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। कारण क्योंकि वो लोग आदी होते हैं कि हाँ आप हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, आप सबके लिए करते जाओ, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपसे करवाते जाएंगे, आप करते जाएंगे, वो करवाते जाएंगे, राइट। तो आपके जो पर्सन है ना, इनकी एनर्जी भी यही है कि गधा मजूरी कर रहे हैं हम एक तरीके से। इस पर्सन को ऐसा लगता है अपने आप की मुझे मुझे एक तरीके से ऐसा बना दिया गया है कि लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते जाओ, लेते जाओ, लेते जाओ, लोगों के लिए करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, खुद की एनर्जी, खुद का सब कुछ, खुद के बारे में कुछ मत सोचो, फैमिली के लिए सोचो, सोसाइटी के लिए सोचो। उस पर्सन ने चुना है ये सब, राइट, ठीक है। यूनिवर्स ने थोड़ी ना कहा था कि आप चुनो। आपके पर्सन आपको देख रहे हैं कि आप किस तरीके से मूव ऑन करके अपनी लाइफ के अंदर खुश हैं, आज इंडिपेंडेंट एनर्जी में मज़े से ज़िंदगी काट रहे हो, सब कुछ कर रहे हो।
तो आपके पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर होते हैं कि भाई ये बात सही है यार, आपने अच्छा किया जो नहीं चुना इन सारी चीज़ों को। मैंने हमेशा अपने व्यूअर्स को बताया है कि हमेशा अपने अपने व्यूअर्स को मैंने हमेशा गाइड किया है कि आप हमेशा फ्रीडम चूज़ करें, आप हमेशा चूज़ करें कि आप खुद के लिए जीना चाहते हैं, सेल्फ लव चूज़ करें, आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, पर ऐसे नहीं कि अपने आप को मार कर आप दूसरों की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं। अपने आप को जगा कर, अपने आप को बनाकर, अपने आप को अवेयरनेस में ला कर फिर आप दूसरों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लें। और जितनी लेनी उतनी लेनी है कि बहुत सारा एक बार में ले लिया, ठीक है। काम भी कर रहे हैं तो ये नहीं कि बहुत सारा काम एक साथ ले लिया, ठीक है, आराम आराम से, ये नहीं कि बस मतलब दिन भर बस कर ही रहे हैं सारा और कुछ देख ही नहीं रहे हैं। तो इस तरह की एनर्जी में आपका पार्टनर रहा है। और ये हमेशा मैंने अपने व्यूअर्स को तो मना किया, मुझे नहीं लगता मेरे व्यूअर्स इस एनर्जी में होंगे। मेरे व्यूअर्स दिखाई देते हैं नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में, इंडिपेंडेंट है, खुश है अपनी लाइफ में, एक्शन में है, अपने जो भी पैशनेट उनको जीना था, पैशन के पैशन को फॉलो करना था, काम करना था, वो सारे कामों को कर रहे हैं। आपका जो पर्सन है वो डरा हुआ भी बहुत ज़्यादा है और आपके अंदर स्ट्रेंथ देखता है। देखो आप भी एक टाइम पर बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, आपके अंदर भी फियर इश्यूज थे, लेकिन आपने उनको ओवरकम किया, आपने उनके साथ लड़ाई की, आपने उनके साथ झगड़ा किया और आपने उन फियर इश्यूज़ को हराया, उन फियर इश्यूज़ को आपने हील किया और आज आप स्ट्रेंथ में हैं। आपके पर्सन आज भी डर की एनर्जी में है। आपके पर्सन जब भी सोशल मीडिया पर आपको स्टॉक करते हैं, राइट now भी स्टॉक कर रहे हैं, तो देखते हैं कि इंसान बहुत आगे निकल गया, ये सारी चीज़ों से ऊपर निकल गया। आप मतलब नहीं फंसते हो अब इन सब चीज़ों में, ठीक है, कि इसको खुश करना उसको खुश करना। आपसे तो जो यूनिवर्स ने हर्मिट फेज में तपस्या कराई है ना, इन सब चीज़ों की वजह से आप बहुत आगे निकल गए हो, आप नहीं फंसते हो इन सब चीज़ों में। आपका काम नहीं है इन सब चीज़ों में फंसना कि कौन मेरे बारे में क्या सोचेगा, रिश्तेदार, फैमिली, रिलेटिव्स, ये वो, ठीक है। आपका काम है अपना कर्म करना, जिसे जो सोचना है सोचने दे, ठीक है, जिसे जो करना है करने दे। आप किसी को पकड़ भी नहीं सकते हो कि मेरे हिसाब से काम करो, और कोई आपको भी नहीं पकड़ सकता है कि आप उसके हिसाब से काम करें। तो इन सब चीज़ों से आप बहुत ऊपर उठ गए और आपका पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर होता है, मोटिवेट होता है, लिटरली आपसे बहुत ज़्यादा मोटिवेट होता है, इंस्पायर होता है। उसे लगता है कि यार आप, आपका ज़िंदगी सही रहा, आपकी ज़िंदगी बहुत सेटल रही, आपने अपने लिए, तो ऐसा आपकी ज़िंदगी सेटल इसीलिए नहीं हुई है कि आपकी ज़िंदगी यूनिवर्स ने सेटल कर दी, आपकी ज़िंदगी ऐसी सेटल इसीलिए हुई क्योंकि आपने चॉइसेस ऐसी बनाई हैं, आपने चूज़ नहीं किया है वो एक तरीके से एक ज़िंदगी को जीना जहाँ पर लोगों को बस खुश करने में आप अपनी ज़िंदगी निकाले जा रहे हैं, राइट। तो ये एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही है। आपके जो पर्सन हैं वो आज सेलिब्रेशन के लिए भी जैसे उनको, उनके पास हैं ऑप्शंस, उनके पास है मौका कि वो सेलिब्रेट कर सकते हैं, कर सकते हैं, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा उनको, अच्छा नहीं लग रहा। क्यों? क्योंकि आज भी फ्रीडम नहीं है, ठीक है। जब आपके पास फ्रीडम नहीं है और आपको कोई काम करने को, तो आपको कोई काम करना पड़े तो वो आपको एक कैद खाने जैसा ही लगता है। तो यहाँ पर इस पर्सन के पास टोटल फ्रीडम नहीं है और इनको कहा जाए कि करो तो इनको मज़ा नहीं आता है। तो ये इस पर्सन की एनर्जी मुझे राइट now नज़र आ रही है। ओके, आपसे कितनी रेजोनेट हुई मुझे comment section में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.